गुड इवनिंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी के सभी? तो आज बहुत सारे बच्चों को खुशखबरी मिली, rrb का रिजल्ट रहा, कुछ बच्चे स्केल वन में प्लेस हुए, कुछ बच्चे क्लर्क बने, और कुछ बच्चों का ये डाउट है कि सर हमें एग्जैक्टली मेन लिस्ट में नहीं डाला गया है, हमें Reserve List में डाला गया है। तो इसका क्या मतलब है, क्या हमारा सिलेक्शन पक्का हो चुका है? सिलेक्शन पक्का नहीं है तो क्या चांसेस है सिलेक्शन के और कब तक की लिस्ट वगैरह डिक्लेयर की जाती है? सबसे पहले तो मैं ये कह देता हूँ कि पॉसिबिलिटी है कि आपका भी जॉब लग सकता है, बट कोई फाइनल सिलेक्शन नहीं होता है। ये कोई फाइनल आपका ये नहीं रहती, जैसे मेन लिस्ट का एकदम पक्का है कि प्री ज्वाइनिंग फॉर्मेलिटीज़ वगैरह होंगी और उसके बाद उनको जॉब मिल जाएगा, जॉब वो स्टार्ट कर देंगे। बट Reserve List में ऐसा नहीं रहता, आ, ये बैंक के डिस्क्रिप्शन पे रहता है, डिपेंडिंग कि कितने लोग छोड़ते हैं, क्या रिक्वायरमेंट रहता है, उसके अकॉर्डिंग आप लोगों को बुलाया जाता है और Reserve List से वो बच्चे फिर उठाए जाते हैं। ठीक है, अब कितनी Reserve List आती है ये मैं आपको कॉन्फिडेंटली बता सकता हूँ। टोटल चार Reserve List आप लोगों की इस साल में आएंगी। जो पहली Reserve List है वो इकतीस मार्च को रिलीज होगी, थर्टी फर्स्ट मार्च। दूसरी जो Reserve List है आपकी तीस सितंबर को रिलीज होगी, सॉरी दू-, दूसरी आपकी तीस जून को रिलीज होगी और तीसरी आपकी तीस सितंबर को होगी। और फाइनल जो Reserve List है अभी जैसे इकतीस दिसंबर वाली जो इस बार आपने देखी थी, वो फाइनल Reserve List आपकी थर्टी फर्स्ट दिसंबर को। तो टोटल चार Reserve List आएगी। अगर बैंक का रिक्वायरमेंट रहेगा तो आपको इन चारों Reserve List में बुलाया जा सकता है। तो बच्चों को मैं यही सजेस्ट करूंगा, ऐसा नहीं कि कोई चांस नहीं है, चांस ब-, ज़रूर है बट कोई पक्का नहीं है, कोई हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं है कि आप लोगों का जॉब लगेगा ही लगेगा। तो बेस्ट यही है कि अब अपने आगे, अ, अच्छे से प्रिपरेशन करते हैं, अपने बहुत ज़्यादा क्लोज हैं यार, बहुत ज़्यादा क्लोज है, अब अपने को ब्रेक नहीं आने देना है और इसी तरह से कंटिन्यू करना है। I am sure कि अगर आपकी कट ऑफ से कुछ ही पॉइंट्स में ही कुछ कम है तो हो सकता है Reserve List भी Clear हो जाए और साथ ही साथ इसी तरह आप प्रिपरेशन करते रहोगे ना तो दो हज़ार बाईस का कोई ना कोई या दो हज़ार इक्कीस के अभी कुछ मेंस एग्जाम बचे उनमें ही Clear कर लो। तो मेरी तरफ से आप सभी को बेस्ट ऑफ लक है। Reserve List का एग्जैक्टली अब क्योंकि आइडिया किसी को नहीं रहता कि यार इतने कम है तो इतने परसेंट, ये सब पे मैं वीडियो नहीं डालूंगा। जो पक्की चीज़ है वो मैंने आपको बता दी है कि चार Reserve List आएगी और आगे अपने को प्रिपरेशन करना है, क्योंकि ऐसा नहीं कि नहीं होना है या फिर ऐसा भी पक्का नहीं है कि होगा ही होगा, डिपेंडिंग ऑन कि कितनी वैकेंसी क्रिएट होती है, क्या रिक्वायरमेंट डिफरेंट बैंक्स की रहती है। ठीक है, तो चार मैं बता देता हूँ फिर से डेट्स क्या क्या है। सबसे पहली Reserve List आएगी आपकी इकतीस मार्च को, दूसरी आएगी तीस जून को, तीसरी आएगी तीस सितंबर को और फाइनल आएगी इकतीस दिसंबर को। ठीक है जी, साथ ही साथ अभी करंटली देखो Unacademy प्लस पे बहुत ही शानदार ऑफर चल रहा है यार। एक जनवरी से तीन ज-, तीन जनवरी तक सभी Subscription पे बाईस परसेंट सीधा ऑफ मिलेगा अगर कोड यूज करोगे W I N win, win मतलब जीत, सिंपल सा तीन लेटर का कोड है, डब्ल्यू I N इस्तेमाल करो, बाईस परसेंट का सीधा सीधा स्ट्रेट डिस्काउंट मिलेगा और ये एक जनवरी से तीन जनवरी तक की ऑफर वैलिड है। तो जितने भी बच्चे प्लस का Subscription खरीदने का सोच रहे थे ना, इससे अच्छा समय नहीं मिलेगा, तो इसका पूरा का पूरा फायदा लीजिए। तो चलिए guys, now that's all for today session, take care.